हेलो फ्रेंड्स यदि आप बैंटरी इन्वेटर या सोलर यूजर हैं या बैंटरी इन्वेटर और सोलर खरीदना चाह रहे हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेलपफुल, यूजफुल और इन्फोर्मेट्व होने वाला है क्योंके बैंटरी के अक्सेतर में इंडिया के टोप थ्री ब्रांड एमरोन, एकसाइड और लुमिनस की वह तीन बैंटरियां जो सबसे अधिक खरीदी और बेची जाती हैं 150 AH और 3 साल की वारंटी वाली बैंटरी इन तीनों बैटरियों का इस वीडियो में एक ऐसा कमपेरिजन टेस्ट आपको दिखाऊंगा जो यूटूब के इतिहास में आपने पहले नहीं देखा होगा क्योंकि आप जानते हैं कि हम अपने चैनल पर परमोशन वीडियो नहीं बनाते पैसा लेकर वीडियो नहीं बनाते जो सच्चाई होती है वही दिखाते हैं केवल जुवानी जमा खर्च नहीं करते पहले जेब से खर्च करते हैं और उसके बाद आपको एक अच्छा कमपेर टेस्ट दिखाते हैं एक्साइड की बैंटरी में 53 किलो 690 ग्राम का वजन हो रहा है लुमिनस की बैंटरी का वेट हो रहा है 54 किलो 760 ग्राम एमरोन की बैंटरी का वजन हो रहा है 55 किलो 850 ग्राम दोस्तों यह है एमरोन की बैंटरी जिसका मोडल नमबर AR150TT54 दिया गया है बैंटरी के उपर कहीं पर भी इसके एमपियर मेंसन नहीं किये गए है 54 मन्थ इसकी वारंटी दी गई है इसकी फीरी रिप्लेस्मेंट 36 महिनने की होती है कमपनी ने अपना टोल फृरी नमबर भी बैंटरी के उपर मेंसन किया है बैंटरी के उपर यह C10 या C20 रेटिंग की कौन सी है कुछ भी मेंसन नहीं किया गया है और इस battery के साथ हमने Luminous का 1050 VA का inverter connect करना है Exide की battery का model number है IMTT 1500 और यहाँ पर लिखा गया है C20 rating की battery है और 150 AH में है नीचे company का toll free number दिया गया है Inva Master tubular inverter battery के नाम से इसको जाना जाता है और इस battery के साथ भी हमने Luminous का 1050 VA का inverter connect करना है और तीसरी battery हमारे पास है Luminous की इसका model number है EC 1807 warranty 60 महिने में इंसन की गई है company वानती है कि यहाँ battery 5 साल चलेगी प्रंतु इस battery की भी 36 महिने यानि 3 साल की ही replacement होती है दोस्तो तीनो टोप ब्रांड एमरोन, एकसाइड और Luminous तीनो की 180H की battery तीन साल रिप्लेश्मेंट वारंटी में नोन सोलर battery है तीनो बैटरियों पर एक साथ लोड डालेंगे घड़ी हमारे पास है समय उसमें देखेंगे कौन सी बैटरि में कितना दम है कोई नहीं दिखा था तो आज इस वीडियो में आप अपनी आँखों के सामने कैमरे के सामने बिलकुल सच्चा ही देखेंगे यह तीन हिटिंग रोड मेरे पास हैं इनका लोड टेस्ट करके भी मैं आपको दिखाऊंगा कि तीनों का लोड बराबर है या नहीं लोड को टेस्टिंग बोर्ड से connect मैंने कर लिया है इस समय हम देख रहे हैं कि लगभग 475 हम कह सकते हैं इस हिटिंग रोड का लोड है इसके लावा दूसरी रोड को भी देख लेते हैं दूसरी hitting road का load भी हम देख रहे हैं कि वही 475 इसका भी load है तीसरी को भी check कर लेते हैं और तीसरी hitting road का भी load हम देख रहे हैं वही 475 watt का load इसका भी है दोस्तो invator पर load डालने से पहले कहीं ये doubt ना रहे कि कोई battery कम या जादा charge हो सकती है इसलिए लोड चलाने से पहले हमने इन तीनों इन्वेटर को grid से connect किया है तो पहले हम तीनों बैंटरियों पर charging on करेंगे और जब तक इन्वेटर इनको full charge कटोप नहीं दिखाएगा तब तक charging करेंगे और उसके बाद load चलाएंगे तो यहां से हम इनको own कर देते हैं तीनों इन्वेटर की main और charging की बत्ती आ गई है एक्साइड की battery full charge है तो इसलिए charging की बत्ती off हो गई है और luminous की battery की भी charging की बत्ती off हो गई है क्योंकि तीनों ही battery पहले से ही full charge है तो इस परकार तीनों ही इन्वेटर में charging की बत्ती बंध है केवल main की बत्ती own है तीनों battery एक जैसे इन्वेटर से ही हमने full charge कर ली है और तीनों इन्वेटर को grid से निकाल कर हमने इनकी main lead इनके उपर इसलिए रख दी है जिससे की यह doubt ना रहे कि कहीं इन्वेटर को grid से supply तो नहीं है और दोस्तों ठीक चार बज चुके हैं और हम तीनों इन्वेटर के shoot on कर देते हैं तीनों इन्वेटर on हो गए हैं और तीनों ही heating road हम देख रहे हैं कि red हो गई है दो इन्वेटर के उपर तो हमने testing board भी लगा रखे हैं तीसरा testing board हमारे पास नहीं था लेकिन load तीनों पर बराबर है और testing board के हम जो unit हैं उनको tear zero कर देते हैं unit को tear zero कर दिया है यानि unit इस meter में बिल्कुल zero है और last में हम देखेंगे कितने unit हमारी battery generate करेगी दूसरे meter में भी हमने unit को tear zero कर दिया है और load यदि हम देख रहे हैं कि 475 है और यहाँ पर भी 475 watt का ही load है दोस्तो वीडियो का यह पार्ट आपको fast forward करके दिखाऊंगा cutting कोई नहीं होगी दोस्तो इस परकार की वीडियो बनाने में हमारा बहुत effort और बहुत मेहनत लगती है और यदि आप हमें हमारी मेहनत का credit देना चाहते हैं तो please channel को subscribe कर लेना और वीडियो को like करके share जरूर कर देना दोस्तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि पूरा एक घंटा हो चुका है तीनों बैंट्रियों को चलते हुए तीनों ही बैंट्रियों का एक घंटे में performance बहुत अच्छा रहा है और अभी आगे भी हमें देखना है और हम देख रहे हैं कि इस समय लोड 425 वाट का हो गया है तोनों ही display में हम देख रहे हैं कि 425 वाट का लोड इस समय हो गया है जबकि starting में load 475 watt का था यानि 50 watt load घटा है load इसलिए घटा है क्योंकि inverter के वोल्ट भी घटे हैं जैसे 184 watt इस समय हम देख रहे हैं starting में वोल्ट 195 के आसपास थे तो क्योंकि वोल्ट घटे हैं तो इसलिए load भी घटेगा 425 watt का इस समय load तीनो ही inverter पर चल रहा है दोस्तो हम देख रहे हैं कि एक्साइड की battery वाला inverter low battery का indicator दे रहा है और बजर भी दे रहा है अब यहाँ बंध होने की स्थिती में है और लगभग एक घंटा पंदरा मिनट मान सकते हैं सवा घंटा इसने इस load को चलाया है अभी चल रहा है लेकिन लगातार indicator आ रहा है और बजर की आवाज भी आ रही है और लगातार बजर बज रहा है और ओफ हो चुका है इन्वेटर हम देख रहे हैं कि जो लोड था हिटिंग रोड थी वह है ओफ हो चुकी है तो एकसाइड के इस मैंटरे ने यह लोड सवा घंटा चलाया है और इस लोड को हम ओशत मान सकते हैं स्टार्टिंग में लोड था 475 वाट और लास्ट में इस समय लोड चल रहा है लगबग 410-12 वाट का लोड इस समय चल रहा है और लूमिनस और एमरोन अभी मैदान में डटे हुए हैं देखते हैं कि कितना टाइम तक इस लोड को यह चलाएंगे दोस्तों लूमिनस का इन्वेटर लोब एंटरी दे चुका है और डिस्पले में हम देख रहे हैं कि 0.66 यूनिट का इसने जनरेशन किया है और लास्ट में लोड रहा गया है 384 वाट वोल्ट है 177 लोब एंटरी का इंडिकेसन आ गया है बजर आ गया है और इस समय यह बंद होने ही वाला है और समय हम देख रहे हैं और बंद हो चुका है इन्वेटर और यह है और इस बैटरी ने इस लोड को चलाया है एक घंटा बतिस मिनट अभी एमरोन की मैटरी चल रही है और इसके डिस्पले में हम देख रहे हैं कि इसने 0.66 यूनिट का जनरेशन किया है और लास्ट लोड चल रहा है 388 वाट और 176 वोल्ट हैं अभी देखते हैं कि कितनी देर इस लोड को यह चला पाती है और दोस्तों एमरोन की मैटरी का इनिवेटर भी लोड बैटरी देखर के कटोप हो चुका है और समय इसने लिया है एक घंटा लगभग 43 मिनट दोस्तों इस समय इस इनिवेटर पर हमने यह हिटिंग रोड चला रखी है और आप देख रहे हैं कि 400 वाट का लोड है 182 वोल्ट है और 400 वाट का लोड है अक्सर कमपनी वाले किसी भी इनिवेटर या बैटरी की परफोर्मेंस दिखाने के लिए इस तरीके के 2200 वाट के बल्ब हमें लोड के रूप में चला कर दिखाते हैं तो हम देखेंगे कि 2200 वाट के यह बल्ब कितना लोड देंगे इसको हम यहां से निकाल देते हैं और इसकी जगह हम इस बल्ब को कनेक्ट करते हैं कमपनी के लोड के अनुसार यह 2200 वाट के दो बल्ब 400 वाट के मानते हैं लेकिन अगर हम इनका लोड देखेंगे तो 285 वाट का लोड है इन दो बल्ब का कमपनी वाले इसको 400 वाट लोड मानकर यूजर को भरमित करते हैं जबकि 400 वाट का लोड हमने अभी देखा था कि यह जो हीटिंग हमारी रोड थी इनका लोड 408 था फिर से मैं आपको एक बार दिखाता हूँ बल्ब को मैंने निकाल दिया है जिनका लोड 285 वाट का है और यह हीटिंग रोड मैं आपको चला कर दिखा रहा हूँ यह रोड मैंने connect कर दी हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 408 का लोड अब है जबकि इन दो बल्बों का लोड 408 नहीं होता इनका लोड 308 तक हो सकता है क्योंकि दोस्तों यह है बल्ब या यह हीटिंग रोड इनका लोड वोल्ट पर depend करता है वोल्ट के according इनका लोड या बढ़ सकता है वोल्ट घटेगी तो इनका लोड भी कम हो जाता है वाट और दोस्तों तीनों कमपनियों की यह है बिल्कुल एक समान बैटरी यानि 150 एच और तीन साल रिप्लेस्मेंट की वारंटी में इनका परफोर्मेंस आपने देखा मैं किसी की तारीप नहीं कर रह ग्राम और एमरोन की बैटरी का वेट हुआ था लगबग 55 किलो 850 ग्राम लगबग आधा एक किलो का अंतर है इतना अंतर एसिड के कम जादा होने से भी हो सकता है तीनों ही बैटरियों पर हमने स्टार्टिंग लोड डाला था 475 वाट का लेकिन लास्ट में चलते चलते लो लोड रहा है बैक अप टाइम लुमिनस की बैटरी ने एक घंटा 32 मिनट इस लोड को चलाया है एक साइड की बैटरी ने एक घंटा 15 मिनट इस लोड को चलाया है और एमरोन की बैटरी ने एक घंटा 43 मिनट इस लोड को चलाया है वारंटी तीनों की 36 महीने लिखा हुआ कुछ भी हो सकता है और इन बैटरियों के प्राइज की बात कर लेते हैं तो लुमिनस की बैटरी का इस मोडल कािसे में मार्किट प्राइज लगभग शाड़े बैटरियों की यह है पूरी एनालिसिस आप स्क्रीन पर देख रहे हैं और इसी परकार की कई सारी वीडियों बैटरी, इन्वेटर और सोलर के संबंद में आप चैनल पर देखेंगे और आपको परचेज करने में बहुत हैल्प मिलेगी वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो करके शेयर जरूर कर देना जिसे जानकारी औरों तक भी पहुंचे कोमेंट जरूर करना और चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब ने किया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना इस तरीके की वीडियो बनाने में हमारी बहुत मेहनत और बहुत एफर्ट लगता है आपके सब्सक्राइब आपके लाइक आपके कोमेंट से ही हमारा होशला बढ़ता है और हम बहुत अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्ते